इस परिवार के ऊपर जो आगजनी की घटना करती है,
दोस्तों आदाब, सत श्री अकाल, नमस्कार। मैं हूं आपका दोस्त lucky khan। आज मैं फिर पेश हूं आपके सामने एक ऐसी कहानी लेके जो बेहद ही अफसोसजनक कहानी है। जी हाँ दोस्तों, आपने काफ़ी दिनों से देखा होगा या लेटेस्ट में भी देखा होगा, फेसबुक पे एक कहानी चल रही है एक गांव की, और उस गांव में एक घर के अंदर ऑटोमेटिक आग लग जाती है। जी हाँ, गांव का नाम है भैंसली, जो करके राजस्थान में एक लगता है वो गांव। वहाँ पे आपने देखा होगा कि घर के अंदर आग लग जाती है। तो पहले ये वीडियो आप एक क्लिप देखिए, उसके बाद हम बात करते हैं। ये news का मैंने काफ़ी क्लिप देखे तो सोचा क्यों ना मैं इसके बारे में आपको बताऊं।
सिर्फ एक मौका
तो पहले आप ये क्लिप देखिए, फिर हम बात करते हैं।
दूंगा, लिख दिया। उसके बाद उसको जो नुकसान हुआ उसका जिम्मेवार मैं नहीं हूँ, ये मेरा वादा है। मैं क्लीन शेव रखता हूँ और आज के बाद अगर मैं ऐसा हुआ तो मुझे रखनी शुरू कर दूंगा, और मुझे नहीं मैं खत्म हो जाऊंगा। मैं वादा करता हूँ। अवन बालाजी कसम, मेरी माँ काली कसम और मेरे परम पिता परमात्मा की कसम, बालाजी कसम, मैं परम पिता परमात्मा परमेश्वर, मैं श्री बालाजी महाराज की कृपा से यहाँ आया हूँ और यहाँ जाके यहाँ खुश इस परिवार को खुशहाल करके जाऊंगा। मैं।
दोस्तों आपने ये जो सुना है, जो वहाँ की ऑडियंस, जो वहाँ के लोग बता रहे हैं, गांव के लोग जो बता रहे हैं, वहाँ पे बताया जाया बताया गया है कि वहाँ पे एक छोटे बच्चे की मौत हो चुकी थी, उसे दफन कर दिया गया था और उसके बाद फिर एक बुज़ुर्ग की वहाँ पे मौत हुई और अब उसको जो है उखाड़ा गया है बच्चे को, जो उसका पोस्टमार्टम है वो करने के लिए। लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि साइंस उन चीज़ों को नहीं मानता जो दिखाई नहीं देती हैं। जी हाँ, आज के डेट में साइंस जो है भूत प्रेत आत्माओं को नहीं मानता है। और हम अक्सर क्या देखते हैं, जो पुरानी हवेलियाँ होती हैं या पुरानी जगहें होती हैं, वहाँ पे ऐसी एक्टिविटीज़ होती हैं, वहाँ पे भूत प्रेत आत्माएं बसेरा कर लेती हैं, तो ऐसा हम लोग मानते हैं। लेकिन साइंस इस चीज़ को नहीं मानता, क्योंकि साइंस जिसको देखता नहीं है उसको नहीं मानता। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ दोस्तों, जो उस घर में एक्टिविटी हो रही है कि कपड़ा टंगा हुआ है खूंटी पे, वो जल जा रहा है, उसके घर में नमक मिर्च पड़ी है, नमक में यानी कि नमक में कभी कहते हैं ना कि नमक में कभी कीड़ा नहीं पड़ता, मिठाई में कीड़े पड़ जाते हैं, तो उस नमक में भी आग लग जा रही है। तो ये एक बहुत अफसोसजनक बात है कि एक घर के अंदर हर एक चीज़ में आग लग रही है। प्लास्टिक के पाइप हों, घास हो, फूस हो, वहाँ के कपड़े हैं, मिर्चें हैं, उन सब में आग लग जा रही है। उसका क्या कारण है?
मैं अपनी तरफ से बताना चाहता हूँ कि या तो किसी ने ब्लैक मैजिक किया हुआ है। ब्लैक मैजिक जो होता है दोस्तों, काला जादू जिसको हम कहते हैं, वो बहुत ही ख़तरनाक होता है। इतना ख़तरनाक होता है कि उसको पकड़ पाना बड़ा मुश्किल होता है। उसको आ, उसको एक जो कहते हैं ना, जिसके पास मुवक्किल होते हैं, जिसके पास जिन्नात होते हैं, इसे इस जादू टोने को वही काबू में कर सकता है। तो मैंने देखा वहाँ पे बहुत सारे महात्मा लोग गए, वहाँ पे हवन किया, हवन करने के बाद उनसे पैसे लिए, पैसे लेके वो वापस चले गए, लेकिन वहाँ पे कोई भी फ़ायदा नहीं हुआ। तो मेरा जो मानना है वो यही मानना है, या तो किसी ने काला जादू किया है या फिर वहाँ पे ऐसा जादू हुआ हुआ है जो किसी के पकड़ में नहीं आ रहा है। तो ऐसी एक्टिविटीज़ जो होती हैं, हम कहते हैं कि साइंस के ज़रिए भी ऐसी एक्टिविटीज़ होती हैं। ऐसी बहुत बहुत ज़्यादा बहुत सारे ऐसे जो हैं प्रोडक्ट हैं साइंस में जो हम लोग आग लगा सकते हैं, हवा में छोड़ के आग लग जाती है। तो मेरा जहाँ तक मानना है, ये कहना है कि उस घर पे किसी ने जादू टोना किया हुआ है, ये तंत्र मंत्र की विद्या से ये सारे जो हैं घर में एक्टिविटीज़ हो रही है, जहाँ तक मेरा मानना है। तो मैं उनको यही एक राय देना चाहूँगा, अगर मेरी वीडियो उन तक पहुँच सके या किसी को आ, किसी को आ, कोई देख रहा हो मेरी वीडियो को, तो मैं यही बताना चाहूँगा कि आप किसी एक अच्छे आमिल इंसान से मिलें। आमिल तांत्रिक की बात नहीं कर रहा हूँ, आप किसी अच्छे आमिल इंसान जो पढ़ा लिखा हो, जिसके पास जिन्नात हो, जिसके पास मुवक्किल हो, उससे आप जाके मिलें, वो इस चीज़ का तोड़ निकाल सकता है। ये मेरा कहना है, क्योंकि आ, मैंने जहाँ तक सुना है कि एक एक तो होता है जादू टोना, और जो एक हिंदू धर्म से किया जाता है टोकटा जिसको हम कहते हैं, तो वो बड़ा ख़तरनाक होता है क्योंकि वो बहुत गंदे तरीके से होता है। तो मुस्लिम लोग जो होते हैं उसे बड़ा उसे काटना बहुत मुश्किल होता है, जो गलत तरीके से किया जाता है। तो उसमें बहुत ऐसी चीज़ें होती हैं जिसमें कि मुस्लिम लोग उसे नहीं काट पाते। लेकिन फिर भी मुझे उम्मीद है कि आप किसी अच्छे आमिल इंसान से मिलेंगे, तांत्रिक से मिलेंगे, तो हंड्रेड टेन परसेंट आपको इसमें ये फ़ायदा मिल सकता है। क्योंकि वहाँ पे मैंने देखा S D M, D M साहब, पुलिस, पूरा महकमा वहाँ पड़ा है, फिर भी आग लग जा रही है। तो ये सिर्फ एक जादू का कमाल है या किसी ने आपके घर पर बहुत ख़तरनाक जादू किया हुआ है, तो इस इसको आप एक आमिल इंसान से दिखा सकते हैं। मैं यही कह सकता हूँ। बाकी news में क्या चल रहा है, क्योंकि दुनिया कहते हैं ना, सौ मुँह होते हैं तो सौ बातें होती हैं, तो बाकी आपको जो सहमत लगे आप वो कर सकते हैं। मेरा यही कहना है, क्योंकि मैं काफ़ी दिन से इस गांव की ये वीडियो देख रहा हूँ। उस घर में लोग बहुत परेशान हैं, गांव वाले बहुत परेशान हैं, पड़ोसी बड़े परेशान हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना आपको ये मैं बताऊँ। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, क्योंकि मैं इन चीज़ों में बड़ा विश्वास रखता हूँ, भूत प्रेत आत्मा, इन चीज़ों में बहुत ज़्यादा विश्वास रखता हूँ। और ये आज की डेट में है, साइंस अगर ना माने लेकिन हम मानते हैं कि ये हैं। और ये कहाँ होते हैं? जहाँ सुनसान इलाका होता है, जहाँ लोग नहीं जाते। रात को चौराहों पे आत्माएं भटकती हैं। आपने देखा होगा रात को साढ़े बारह, बारह के बीच में, चार के बीच में जब हम रात को देखते हैं कुत्ते भौंकते हैं तो उनका यही एक वो होता है कि उनको आत्माएं दिखाई देती हैं। तो ये बहुत लंबी एक स्टोरी है, बहुत लंबी कहानी है। बाकी आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और बाकी क्या राय है आपकी इस गांव के बारे में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। कोई भी जैसे मेरे लायक सेवा होगी मैं ज़रूर बताऊंगा। जय हिंद, जय भारत।